हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ भारती, स्वागत है आपका भारती ज्वर्ड में, आज मैं आप लोग के साथ शेर करूंगी सुबह की एसी छे आदते जिनको आप इस्तमाल करके अपनी लाइफ में डेफिनेटली चेंजेस पास सकते हों, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते ह दुनिया में दो तरीके के लोग होते हैं, एक वो जो सुबह का समय सही से इस्तमाल करते हैं, और अपनी जिन्दगी में सफलता, काम्याबी, हेल्दी, हेल्दी बोडी, हेल्दी माइन ये सब हसिल कर लेते हैं, और दूसरे वो जो सुबह के अमूल्य और वहल्योबल समय को ऐसे ही सोने में गवा देते हैं। तो आप किन लोगों में से हो। सुबह का सही से इस्तमाल करने वालों में से या फिर सुबह के समय को ऐसे ही बरबाद कर देने वालों में से। अगर आपको एक सफल healthy and wealthy life आप अगर जीना चाहते हो। तो इन चीजों को अगर आप सुबह के आदत बना लो तो ये definitely हो सकते हैं। तो चलिए देखते हैं सुबह की ये छे आदत हैं। तो हमारी पहली आदत है सुबह जल्दी उठने की आदत है। जो लोग देर से उठते हैं उनका पूरा दिन बिखरा बिखरा सा रहता है। हर काम को जल्दी जल्दी करने की वो कोशिश करते रहते हैं। इसलिए उनकी जिन्दगी में भाग दोड मची रहती हैं। वहीं जो लोग सुबह जल्दी उठते हैं, उनको अपने हेल्द के लिए, माइंड के लिए और सुन्दर बविश्य को प्लान करने के लिए अच्छा खासा समय मिल जाता है। अगर आप चाहते हो कि आपकी बॉड़ी और आपका माइंड हेल्दी रही, तो आपको सुबह जल्दी उठने की आदत अपने आप में डाल लीनी है। कहते हैं, जिन्दगी के जो भी सबसे इंपोर्टन काम है, वो हमें सुबह आट बचने से पहले खतम कर लेने चाहें। इसलिए सुबह जल्दी उठने की आदत अपने आप में डाल लो। हमारी दूसरी आदत है, मेडिटेशन। दुनिया के जो भी बड़े-बड़े मिलेनियर्स और बिजनेसमेन हैं, वो अपने सक्सेस का क्रेडिट, मेडिटेशन याने ध्यान को देते हैं। क्योंकि ध्यान करने से आपका मन और दिमाग दोनों शान्त रहते हैं। अगर आप कोई काम एक शान्त मन के साथ करते हो, तो आपका वो काम अच्छे से कम्प्लिट होगा। वही पे अशान्त और बढ़के मन के साथ किया हुआ काम कभी अच्छे से कम्प्लिट नहीं हो पाएगा। ध्यान करने से आपके मन में जो भी निगेटिव विचार आते हैं, वो खतम हो जाते हैं, आपके मन और विचारों में एक शान्ती से आने लगती हैं, दुनिया का वही इंसान खुश है जिसका मन शान्त है, तो इसलिए हमें मेडिटेशन जरूर करना चाहिए, तो हमारी तीसरी आदत है एक्सराइज याने व्यायाम, एक्सराइज करने के लिए जरूरी नहीं कि हम जिम ही जाए, एक्सराइज घर पे भी कर सकते हैं, एक्सराइज करने से हमारा शरीर ही नहीं, हमारा मन भी हलका होता है, जो लोग हर सुबह एक्सराइज करते हैं, वो सिर्फ 15 मिनिट के लिए ही क्यों नहों, हर सुबह एक्ससाइद जरूर करनी चाहिए। तो हमारी चोथी आदत है रीडिंग। रोज सुबह उठकर हमें कोई भी सेर्प डेवलक्मेंट की बुक जरूर पढ़नी चाहिए। अगर आपको रीडिंग में इंट्रेस्ट है तो आप 10-12 पेज़े भी पढ़ सकते हो। अगर आपको इंट्रेस्ट नहीं है तो भी आप थोड़ी समय के लिए क्यों नहों, पाच-10 मिनिट के लिए क्यों नहों, बुक जरूर पढ़े। इससे आपके नौलेज और माइंड दोनों डेवलप होंगे। तो इसलिए हमें रोज सुबह बुक पढ़ने की आदत अपने आप में जरूर डाल लेनी है। हमारी पाचवे आदत है हेल्थ केर। हर सुबह उठकर हमें हमारी हेल्थ की केर जरूर करने चलिए। सुबह उठने के बाद हमारी बॉड़ी जो हे वो डिहाइडरेट हो चुकी होती है। तो हमें सुबह सुबह दो गलास पानी जरूर पीना चाहिए। तो पानी में आप अपने हिसाब से कुछ भी आड़ कर सकते हों जैसे कि लेमन, हनी, आप जो चाहे हों। जैसे कि मैं आवला जूस डालना प्रेफर करती हूँ, मतलब अपने बॉड़ी की सुनो, आपके बॉड़ी को जो भी सूट करता है, वो आप ट्राइ करों। फिर उसे ही कंटीनू करों। नहीं कुछ तो सिर्फ आप गुनगुना पानी भी प्लेन पानी पी सकते हों। तो अपने बॉड़ी को हाइडरेट रखना बहुत ज़रूरी है। उसी तरह हमारा जो सुबह का मिल होता है, पहला मिल यानि की ब्रेकफास्ट वो भी बहुत ही हेल्दी होना ज़रूरी है। जिस तरह का खाना हम खाते हैं, उसी तरह का हमारा स्ववाव बनता जाता है। तो इसलिए हमारे हेल्द की केर करनी बहुत ज़रूरी है। अमारी next आदत है वो है day plan याने कि हमें सुबह सुबह उठके ही अपने पूरे दिन को पहले सी ही plan कर लेना चाहिए जो लोग अपने पूरे दिन को अच्छे से plan कर लेते हैं वो लोग पहले ही decide कर लेते हैं कि आज मुझे कौन-कौन से काम complete करने हैं हर काम के लिए मुझे कितना समय देना है ये उनका पहले सी plan होता है जो लोग ऐसा करते हैं उनका पूरा दिन अच्छे से manage हो जाता है उनको हर चीज के लिए अच्छा खासा समय मीच जाता है जो लोग ऐसा नहीं करते हैं उनका पूरा दिन बिख्रा बिख्रा सा रहता है जो लोग अपने दिन को अच्छे से प्लान करते हैं, उनको हर काम उनका समय पे खतम होता है इसलिए हमें अपने दिन को अच्छे से प्लान जरूर करना चाहिए और एक बात, इंसान अपनी जिंदगी में आदतों की वज़े से ही सब कुछ पास सकता है और आदतों की वज़े से ही उसकी जिंदगी में जो कुछ है वो सब कुछ गवा भी सकता है तो अगर आदते अच्छी हो तो हम अपने लिए सब कुछ पा सकते हैं और अगर आदते अपनी बिगडी हुई हो तो अपने पास जो कुछ भी है वो भी हम गवा देंगे तो अगर आपको सफल, healthy and wealthy life चाहिए तो आपको ये सुबह की जो 6 आदते मैंने अभी बताई वो अपने जीवन में जरूर implement करने चाहिए अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे मेरी बाते थोड़ी भी useful लगे तो मेरे वीडियो को like and comment जरूर करें आपके like and comment से ही मुझे next video बनाने के लिए motivation मिलता है So, do comment and like my video और मेरे वीडियो को जादा से जादा अपने friends and family के साथ share करें चैनल को subscribe करें मिलते हैं ऐसी ही next video के साथ तब तक के लिए बाई बाई